उसको वाई प्लिस की स्कूर्टी देर है यह सारे के सारे ब्रामण मनिय ठाको रहे यह सारे मिले में यह ज़ाना चाहते हैं इस देश को यह की जिस तरह का माहोल है दिल्ली के अंदर दंगे हुए अब उन सब चीजों से उपर हटा कर एक सोशल मीडिया पर एक वीडियो वाईरल हो रही है जिसमें यह दिखाने कोशिस की जा रही है कि जो सबसे ज़्यादा प्रभावित रहा है यह दिल्ली दंगों का जो असर पड़ा ह है वो दली समाज और दली समाज के लोगों के साथ काफी अत्यचार हुआ है ऐसे में संक्य कुछ लोग उसमें नजर आ रहे हैं उस वीडिया में क्या कहेंगे यह ना पाउजनों को बढ़काने का एक रास्ता इंडों का अरे इसमें पंडे जी भी परे हैं और भी एक तो ल सब्सक्राइब करते हैं यह तो हमारे लोगों को आपकी बार क्या हुआ जंगों में वाल में की जाती के लोग चमार जाती के लोग जाटा समाथ के लोग जितने भी बहुजन समाथ के लोग थे उन्होंने एक मिसाल काइम की दिल्ली में कि हम मुसल्मान भाईयों से नहीं लड़ेंगे हम मुसल्मान भाईयों की मदद करेंगे उनके साथ खड़े हैं और सिखों ने भी खुल के साथ दि और जो इनके जो दल है जो RSS की साखाए हैं उरे अलग-अलग स्टेटों से बुला करके इन लोगों ने दंगे करवाए हैं और यह तो इनकी चाल है बहुत जनब इस चाल में नहीं आ रहा है बैट करके बढ़कान और हिंदु कभी हिंदू कभी हिंदू पूरा इनका पूरा इनका फोकसिद मुसल्मान परप रहा यह लोग दिल्य Іगोंग इतने शबज़दार हो गया है के गुझराती गुढदो millennium काव यह घुधरानी मने देंगे इस देश को यह दिद्ली हमेशा से शान रही है पहुजुनों की मुसल्मानों की इस दिद्ली को जलाने का इंट लोगों न शाप्रा देखा है वह इनका कई जूर है इसलीए बहुजनों को उक्षाने की दिलीं को दिखाँ when you live. लेकिन आप लोगों कोimas et आता है, आप लोग अधोद वहğ मेंचे आता है, वांबोस सारे लोग소यका सोती हैं, वह मेंचेज ही और भाजपारिय गृंड़ें, मेसीज को पूरा पूर दिल्ली मेपर प्नाया पर जो हमयारा अरिया लगता है उस सत्रक्ड पूलिस को अब सुस्वारे समझ नहीं हो रहे हैं आप दिक्कत सिर्फ प्रहमनवाद विवाद शी एक अपने मनसूबें में काम्याब नहीं हो रहे इनको जो यह इंडर एजेंडा जो था इनका कि पहले मुसलमान में पर टार्गेट करो उसके बाद आदिवासी बहुजन और उसके आज सिंख भी इस देश में जो पंद्रा परशेंट लोग हैं मैं तो यह कूँगा पंद्रा पर कर लों परदान मंतरी कहता कि हम लोग जो आपकी जो सोसल मीडिया है यह जो यूट्रामंतरी लाइकक नहीं रहे देश में संदी भाई जिस तरह से कई इलाकों में जो ज़ाद है प्रभावीत इलाके थे जाफराबाद और हम सीलंपुर जैसे मोजबुर जैसे इलाके इक बात करें वहाँ पर कुछ ऐसी मिसाले कायम की गई दलितों ने और मुस्लिमों ने मिलकर वहाँ पर दंगाईयों को ख़देर दिया यानि कि उस इलाके में नहीं घुसने दिया जबकि इस्थिती यह थी होनी चाहिए थी कि जो जन्पृति नहीं थी थे खासकर जो पूर्ण बहुमत यानि प्रचंड बहुमत के साथ जो आमाद्मी पार्टी जीत कर दिल्ली की सत्ता में आई है उनके विधायक दंगा सब्सक्राइब करना महार रखी जा सकती थी देखिए आप एक चीज़ देखो सफस्ट सी बात है साब काशी रापने भी कहा दा एक सापनात है नागनात है और इनके सम्भोग से जो है सपोलिया पैदा वाद्रिली में केजरी बात यह सपोलिया है और यह बहुत जहरीला और तो मिट्व पुल्ला जारें कपिल मिसरा को भी लाने वाणा यही था जिस आदमी को जेल होनी चे जिसमें फायर होनी चे उसको वाइपलिस की स्कूर्डी दे यह सारे के सारे ब्राह्मन बनिये ठाकों यह सारे मिले वें यह जड़ाना चाते हैं इस देश को यही परिव सब्सक्राइब के लोग है के जिर्गा सब्सक्राइब करने आपराबाद में इसके मंतरी हैं क्या यही इसलिए का दा का दा का हम मेलकर हमिसा परदान मंतरी साथ परिवार हैं केजरीवाल की तो भाहिट भी इसने का कि मेरा बाप संगी था मेरी मां संगी दाम संगी परिवार से हैं यह सारे के सब्सक्राइब कर लिया के दिल्ली को चड़ाएंगे और आप चुप चे बैठ रहे ना लेकिन जिस व्यक्ति ने सविधान जड़ा था इस केजरी वाल नाराब आज तक प्रमीशन निदी उसके खिलाब मुकत्मा रोक के बैठा फाइल मेरी मेरी संगी देरा तो यह सारे का सारे एक ही परिवार के लोग है समझना पहुजर स्वाज के परिवार के लोग आप पूरे दंगा पीडी छेतर जहां पीडी लोग हैं उनसे मिलें गए क्या लगा आपको कि सबसे ज्यादा नुक्सान किस समाज का हुआ है देखी जो नुक्सान हुआ है और मुस्लमान भाइयों के घरों को सकुल्डों को उनी की पार्सक्राइट करके जलाया गया है और ये बाहर से गुंडे लाए गया है ये मनसुबों में फेलो रहे है लोग, इनके मनसुबह कामयाब नहीं हो रहे दिल्ली को सब्सक्राइब जलाने के ले लोग चाह्ते थे के दलीक दन सारे लोग आजाएं यह वोट अमारी जो प्रमसाव मिडिक ने दिया था उसको खतम करने का बहुत बड़ा डेश में जनाख्रों से लोग सड़कों पर उतरेंगे इवीएं की हिदा भी बहुत सारे संग्टण है जो इवीएं के खिलाब उतरना चाह रहे यह पहले ही मुता खितम कर जाना चाहें है सेकी सेकिन सीटीज़ कर देना चाहते हैं मारे लोग हो जो इतने कठिनाईयों से लेकिन जिस तरह से फासी टल रही है ज़स्तिस होता नहीं है पुरा सिस्ट्रम आई जाएगा देश को बचाना है सभी लोगों को सरको प्याना पड़ेगा आज मैं सलूट करता हूं मुसलमानों को साइडा बाग में बैठी हमारी मा बैड़ों को कि उन्होंने इतनी बड़ी अवर्नेस देश में लाई कि इस मुद्य को इंटरनेशनल मुद्दा बना दिया आज पूरी दुनिया में इस मोधी सरकार की धूतू हो रही है ये चाहिए कुछ भी करें तेकिन आज ये सरकार फेल हो रही है ये सरकार गिरनी चाहिए और तड़ी पाढ़ अविक्सा का इस्तिफाण ने चाहिए परधानमंत्री का इस्तिफाण चाहिए जितने भी लोग जंगाई है सब के इस्तिफेदें और मैं बहुजन समाज के लीडरों से सब्सक्राण चाहिए यह सरकार निकम्मी है जब तक सरकार निकिलाओंगे यह सोशन चलता रहेगा